नमस्कार कहानी गोल्ड में प्रस्तुत करती हूँ आज की कहानी कहानी का शिर्षक है बेटी की मा लेखी का मालती जोशी जी यह रिष्टा भाईया के ससोजी ने तै किया था अम्मा ने एक तरह से या भार उनके ही सिर डाल दिया था और कहती भी तो किस से भाईया तो इस काम के लिहाद से बहुत छोटे थे उनका अनुभवी कितना था जी जा जी थे जो दिन रात अपनी ही शान बगारा करते थे अम्मा पर जब तब एहसान जताते रहते कि उनकी बिटिया का हाथ थाम कर उन्होंने उपकार किया था वे अब भूल जाते थे कि दीदी के शादी बाबुजी के सामने हुई थी और उसमें बाबुजी ने अपनी हैसियत से ज़ादा ही खर्च कर डाला था चाचा जी की लीला तो और भी न्यारी थी एक ही शहर में रहकर महीनों शक लहीं दिखाते थे हाट बजार में मिलते तो हालचल पूछने से कत्राते थे कि कहीं कुछ लेना देना न पड़े लेकिन जान पहचान वालों के सामने या दिखावा जरूर करते थे कि स्वर्गी भाई साहब की ग्रिहस्ती का भार ढोते ढोते उनके कंदे जुकाए हैं भाईया की इंजिनियरिंग की पढ़ाई का तो पता नहीं कहां कहां रोना रोया होगा इसलिए यह बात एक तरह से तै थी कि हम दोनों की शादी के लिए इन दोनों का कोई एहसान नहीं लिया जाए भाईया के लिए तो खेर कोई समस्या ही नहीं थी उन्हें नौकरी बाद में मिली रिष्टे पहले आने लगे थे सवाल तो मेरा था अम्मा को बस मेरी शादी की चिंता ही गून की तरक खाये जा रही थी इसलिए उन्होंने सीधे समधी जी से ही बात की देखिये भाई साहब दो-दो बार मेहमानों को जेलना मेरे बसका नहीं है ना मेरे पास उतना पैसा है ना काम बटाने वाले हाथ है इसलिए मैं एक ही बार में सब निप्टा कर छुट्टी ही लेना चाहती हूँ किसी तरह इस लड़की के लिए एक वर्ज उटा दीजिए तो मैं फोर्सत हो जाओ आपकी बेटी के सिर भी फिर कोई भार नहीं रहेगा बेचारे पार्णे जी समझ गए कि या बहन जी का अनरोध नहीं है आदेश है एक तरह से शादी की शर्थ ही है बेचारे अपनी बिटिया के लिए जूते चटका कर हलकान हुए जा रहे थे अब या एक और जिम्मेदारी इस दिर पर आ गई अपनी लड़की के लिए वर्खोशना फिर भी आसान है आपको अपनी हैसियत का आउकात का पता होता है भले बुरे की जिम्मेदारी भी आपके अपनी होती है दोसरों के लिए काम करते समय तो दस बार सोचना पड़ता है पर इंजिनियर दमात पाने का लालच उन्हें बल दे गया और वे मेरे लिए भी एक नायाब हीरा खोश कर ले आए लड़का उन्ही के शहर कानपूर का था अंग्रेजी में गोल्ड मैडलेज, M.A.P.H.D., अपना मकान, घर में केवल भाई-भावी मकान भी दो हिस्सों में बटा हुआ जब मर्जी को किराइदारों से खाली करवा कर अलग रहस्ती बसा लो इतना अच्छा रिष्टा तो शायद हम लोग भी नहीं खोश पाते और यहां खोशने को था ही कौन, देखने दिखाने का कारिकरम कानपूर में ही समपन्द हुआ हम लोग भावी की गोद भरने गये थे, भाईया भी साथ हो लिये थे वही उन लोगों को बुला लिया गया, परिचित तो थे ही बात तैह हो गई तो खुश हो गए कि परिचय अब रिष्टे में बदल जाएगा हम लोग किसी तयारी से नहीं गए थे फिर भी चाचा जी ने लड़की को 101 रुपए देकर शगुन लिया उनकी भावी ने मुझे एक साड़ी दी, सगाई के लिसाई ढूडने की बात थी तो उनके भाई बोले, मैं इन धकोसलों में विश्वास नहीं करता बात तो हो ही गई है, अब आप शादी की तयारी कीजिए सब लोग बहुत खुश थे, ऐसे सुलजे हुए इंसान आशकल कहां मिलते हैं दिवाली के बात पहले दो मुहर्तों पर शादी करना तै हुआ बीच में दो-तीन दिन का अंतराल था, जोकि जरूरी था इस बीच थोड़ा सा वभारी कादान प्रदान में शुरू हो गया था जैसे जनम दिन की बधाईयां उपहार आ दी सावन में हमने भाबी के हाराखी डोरा भेजा, मेरी ससुराल से भी सामान आया शुरू-शुरू में हम लोग पत्र भी लिखते थे, भाईया एक आद बार हो भी आये थे फिर देखा कि अम्मा को यह सब अच्छा नहीं लग रहा है, तो सैयम कर लिया तीन-चार महीनों की ही तो बात थी, जो उनकी अंत में भाबी का रिजल्ट निकला था इंग्लिश में गोल हो गई थी, भाईया बहुत बिक्रे, मैं तो इंग्लिश लिट्रेचर देखकर ही रिजा था नहीं तो आजकल भी ये पास लड़कियों को फूशता कौन है उन्होंने फौरान अपने होने वाले बहनोई को पत्र लिखकर अनुरोध किया कि समय निकाल कर शुश्मा को थोड़ा कोच कर दे मेरे लिए ये प्रतिष्ठा का प्रश्न है तब भाईया कहां जानते थे कि वे अपने ही पैरों पर कुलाडी मार रहे है अम्मा के उत्सा का अन्त नहीं था अपना गठिया वाद सब कुछ भूल कर वे तयारी में जुट गई थी उनकी खरिदारी जैसे खत्मी नहीं हो पा रही थी एक से गहने, एक सी साड़िया, एक से स्वेटर, एक से सूट बेटी और बहु में, बेटे और दमाद में वे कोई फर्क नहीं कर रही थी जो भी गर में आता, उनके सामने वे अपना बक्सा खुल कर बैठ जाती उनकी प्रशंसा पाकर खुर्श होती बाबुजी की मृत्यु के बाद पहली बार उन्हें इतना खुर्श देखा फौरन भाबी के पिता को पत्र लिखा कि वे कैसा इंतिजाम कर रहे हैं, कितनों का कर रहे हैं, लिख भेजे ताकि लोगों को उसी प्रकार आमंत्रित किया जा सके फिर राजेश के भाई सहाब को भी लिखा कि वे कितने लोग आ रहे हैं कैसी विवस्था चाहते हैं लिखें ताकि यहां सब सिलसिलेवार हो सके बेंड आप अपना लाएंगे कि हम यहां ठीक करें क्या आपकी बारात में महिलाएं होंगी क्या उनकी अलग विवस्था करने होगी अम्मा ने लगातार कोई तीन चाह चिठियां लिखी होंगी पर कोई उत्तर नहीं आया फिर टेलिग्राम दिये गए पांडे जी तो उसे भी पी गए पर राजेश के भाई सहाब का एक दो लाइन का पोस्ट कार्ड आया कि हो सके तो तारीख आगे बढ़ा दे अम्मा तो एकदम बढ़ा गई तारीख आगे बढ़ाना कोई मजाग है यहां सब का बयाना दिये बैठे हैं वह तो डूबी जाएगा फिर दोबारा व्यवस्था होना क्या इतना सरल है चार महीने पहले से हॉल बुक कराना होता है समय पर न हलवाई मिलते हैं न बैंड वाले शामी आने तक बुक हो जाते हैं हार कर अम्मा ने जीजा जी को कानपुर भेजा कि ठीक से सारी बाते तै करके आएं किया धरत उन्होंने कुछ भी नहीं उल्टे आते ही बरस पड़े ऐसी ही बेशती करवानी हो तो आगे से हमें न भेजा कीजिए आखिर हुआ क्या होना क्या था लोगों ने तो हमें हर कारा समझ लिया किसी ने सीधे मुँ बात तक नहीं की राजेश जी तो हमें देखकर सीधे दिल लिखे सक लिए बोले जरूरी समिनार है उनके भाई साथ बुखार का बहाना बनाकर कमरे में दुबग गए बस एक भाबी थी जो हमें घंटे भर बात चाय नाश्ता करवाती रही जैसे मैं वहां सिर्फ पेट भरने के लिए ही गया हूँ तो पांडे जी को साथ ले लेते वाह क्या कहने है अरे आपके पांडे जी के यहां तो हमें किसी ने पहचाना तक नहीं सुश्मा ने भी नहीं पहचाना कहा तो दर्वाजे से ही टरका दिया कह दिया कि पांडे जी तीन-चार दिन के लिए बनारस गये हूँ जब वे लोटा है तबाईएगा कसम है मुझे जो अब मैं उनके दर्वाजे थोखने भी जाओ अम्मा तो सश्मर डर गई जीजा जी इस अपमान का बदला भाईया की शादी में जरूर निकालेंगे इसमें संदेह नहीं था फिर अम्मा ने चिरौरी करके चाचा जी को भेजा चाचा जीजा जी की तरह सोफिस्टिकेटड आगमी नहीं थे पिलकुल ठेट किसम के जीव थे मान अपमान की परवा किये बिना बात की तह तक पहुचकर ही दम लेते थे चाचा जी ही वक खबर लाये थे जिसे सुनकर हमारे पैरो तले की जमीन खिसक गई थी खबर सच मुझ बहुत भयानक थी अंग्रेजी साहित पढ़ते पढ़ाते सुश्मा और राजेश एक दूसरी को कब पढ़ने लगे थे किसी को पता ही नहीं चला जब पता चला तब तक बहुत देर हो चुकी थी समझाने बुझाने के सारे प्रयास विखल हो गए और फिर एक दिन किसी मंदिर में फेरे लेकर इन लोगों ने वह फिशे हिसमाप्त कर दिया पांडे जी बिचारे क्या कहते बस चाचा जी से छमा मांगते रहे लेकिन राजेश ने साफ कह दिया सगाई वगेरे तो हुई नहीं थी अगर सगाई हो भी जाती तो भी क्या फर्क पढ़ना था मन क्या कभी इन बंदनों की परवा करता है सुशमा को ही सगाई का बंदन कहां रोप पाया अम्मा तो गुस्से से पागल हुई जा रही थी उस दिन भाईया जैसे ही काम से लोटे वे उन पर तूट पड़ी और पढ़ा लो अंग्रे जी पता नहीं रानी जी को कहां की कलेक्टरी दिलवानी थी अरे नहीं आती थी अंग्रे जी तो न सही हिंदी में बात करती तो क्या तुम छोटे हुजाते और अब चार लोग सुनेंगे तो कितनी इज़द बढ़ेगी चुडएल सब के मुँपर जाड़ो फेर कर चली गई बैया हत बुद्ध से अम्मा का प्रलाप सुनते रहे उनकी समझ में उसका फिर पर कुछ भी नहीं आ रहा था बड़ी देर बाद उनको पता चला की माजरा क्या है और वे पत्थर हो गए मैंने सोचा था कि उनकी प्रतिक्रिया भी अम्मा की तरह विस्खोटक होगी पर वे बुद्ध बने बैठे रहे थोड़ी देर बाद बिना कहस उने बाहर चले गए बारा घंटे बाद उनका चछत विछत शरीर ही वापस लोड़ता था इस अपमान को इस लच्चा को वे परदाश नहीं कर पाए और वे रेल के सामने कूद करे थे मरना तो मुझे भी था पर अम्मा को देखकर जी कड़ा कर लिया इस वज्चरपात को वे अकेले कैसे जहेलती दुख की इस घड़ी में मेरे सिवा और कौन था जो साई की तरह उनके साथ रहता निसन दे उनका दुख मेरे दुख से बहुत बड़ा था तब से साल पर साल गुजरते चले जा रहे हैं उम्र मुठी से रेत की तरह फिसलती जा रही है और मैं हूँ की वही खड़ी हूँ जहां 25 साल पहले खड़ी थी ट्रिंग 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 एक साथ पता नहीं कितनी घंटियां बज उठी थी तंद्रा टूटी तो देखा कंड़क्टर कान के पास खड़ा चिल्ला रहा था बहन जी उतरना नहीं है हर बड़ा कर उठ खड़ी हुई तो देखा सारी बस मुझे घूर रही है कंड़क्टर रोज का परिचित था इसलिए सज्जनता बरत रहा था पर यात्रिगण मुझे क्या छमा करते या आधे मिनट की देरी भी उनके लिए असहाई थी इसलिए उतरते समय कितनी फप्तियां सुननी पड़ी आजकल तो लेडिस भी भाग पत्ति खाकर चलने लगी है अरे किसी के ख्यालों में खो गई होगी इस उम्र में शर्म से गड़ गई मैं रास्ता चलते हुए भी जैसे ये आवाजे मेरा पीछा करती रही और मैं कुड़ती रही क्या जमाना आ गया है लोगों में जरा भी लिहाज नहीं रह गया है जो मुँ में आया बग देते हैं साथ वाले भी उन्हें टोकते नहीं उल्टे ही ही करके हज देते हैं चलते चलते मैं अचानक ठिठक गई अपने भुनभुनाते मन को मैंने ठीक से टटोला तो इस तब्द रह गई मुझे जादा वा उम्र वाला फिक्रा ही चुबा था गोया तैताली साल की उम्र में कोई किसी के ख्यालों में डो भी नहीं सकता अगर यह सच होता तो क्या मैं अतीत को इतनी बारे की से याद रख पाती क्या उस भयावा अनुभव को फिर से जी पाती अतीत के चल्चित्रों में जो बार-बार जाक रहा था मुझे जग जोर रहा था भचेरा किसका था राजेश का ही तो था और इतने दिनों से मैं यह अभ्रम पाले हुए थी कि मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ वक्त का तकाजा भी वही था इस उम्र में कितनी हिकारत से कहा था उस लड़की ने जैसे किसी को याद करने का ठेका सिर्फ योवन ने ले रखा हूँ और तैताली साल की उम्र में क्या कोई बूढ़ा हो जाता है खैर उसका भी क्या दोश है मेरा सूखा शरीर, रूखा चहरा और खिचडी बाल देखकर अकसर ही लोग मुझे पचास के पार पहुचा देते हैं कई बार मन होता है कि बाल रंग लिया करूं पर हिम्मत ही नहीं होती अम्मा की घूरती निगाहों से डर लगता है कई बार इच्छा होती है अम्मा कभी तो कहें कि तू कैसी होती जा रही है जरा तो अपनी सिहत का ख्याल किया कर पर अम्मा कभी कुछ नहीं कहती उन्हें अपना ही रोना रोने से पुरसत नहीं मिलती दिन बर बिसुरना और उसास भरना उनके पास बस यही दो काम रह गए है अम्मा तुम्हें वो मिसिज अहिरवार याद है उस दिन पार्टी में आई थी खूब याद है और बिट्टो हम कहे देते हैं ऐसे वैसों को घर में मतलाय करो हाँ जिस दिस के जूठे बतन हम नहीं दोएंगे हाँ यानि अम्मा को अब तक उस बात का मलाल बना हुआ है दो महीने पुरानी बात भी उनके जहन में अब तक ताजा है पहली बार घर में किसी को बुलाया था जश्न करने का तो कभी मौका ही नहीं आया सब पीछे पड़ी रहती थी उपर छट पर बर साती नुमा एक कमरा बनवाया था उसी का बहाना लेकर सब को चाय पर बुला लिया था दिन भर अम्मा बड़े चाव से सब कुछ बनवाती रही सब का स्वागत भी उन्होंने बड़ी आत्मिरता के साथ किया पर जैसे ही मैंने एक-एक का परिशे देना शुरू किया उनके चहरे का रंग बदलने लगा खाने में उन्होंने हमारा साथ नहीं दिया जिसका किसी ने बुरा भी नहीं माना पर जब सारी टीम मदद करने के बहानी चौके में घुसाई तो मैं समझ गए कि आज रात अम्मा का उपवास रहेगा एक बून पानी भी वे नहीं पीएंगी सब के जाने के बाद रात को मैंने बरतन समेटे मारी तो कभी घर में थी ही नहीं अपने आप ही सब कुछ करना था अम्मा से बस मैंने कब प्लेट धोने के लिए कहा था उन्होंने मना तो नहीं कि आप पर इतना कुछ सुना दिया मानो मैंने उनका बुढ़ापा ही खराब कर दिया हो इतना ताव आया था मुझे मान लो आज भाईया होते तो घर में रोज जोज पार्टिया होते तब भी क्या अम्मा ऐसे ही जीकती दूसरे ही छड़ ख्याल आया भाईया होते तो अम्मा बरतन क्यों धोती इंजीनियर की मा होती वे नौकरों की पल्टन पर राज करती अहिरवार की कोई बात कह रही थी न तुम अम्मा ने टोका किस्सों में उन्हें बेहद रुची है समझती है कि बिट्टों ने जब बात उठाई है तो बेमतलब नहीं होगी मिस्स जहिरवार की बेहन का लड़का उनके यहां आया हुआ है सो अकेला नहीं है अम्मा एक लड़की भी साथ में है कानपूर के वाजपी परिवार की है लड़की की माने जहर खालिया है बाप को हार्ट अटेक हो गया है दोनों अस्पताल में भरती है लड़की का बड़ा भाई पिस्टॉल लेकर घूम रहा है कि या तो बहन को वापस ले जाएगा या दोनों को मारतेगा फासी भी हो जाए तो फरवा नहीं मिस्स जहिरवार बिचारी खूब रो रही थी इतना गुड़ी लड़का है बैंक में ऑफिसर है बहन की सारी आशाय उस पर ठिकी हुई है यह तो लड़की भगाने से पहले सोचना था ना उसने भगाई नहीं है अम्मा लड़की खुद उसके साथ आई है वह कोई बच्ची नहीं है उसके साथ बैंक में काम करती है पढ़ लिखकर यही तो होगा अम्मा का ये तक्या कलाम है जहां कुछ उल्टा सीधा सुना सारा दोश पढ़ाई के सिर मर दिया जैसे पढ़ लिखकर सभी लड़कियां आवारा हो जाती है एक मैं भी तो हूँ पढ़ी लिखी हूँ, नौकरी कर रहे हूँ फिर भी पिछले पच्चे सालों से जोग धारड के बैठी हूँ की नहीं पर अम्मा की आँखे मुझे तो शायद कभी देखते ही नहीं अम्मा, उस लड़की के माबाब कौन है, जानती हो कौन? वही जो कभी तुम्हारी बहु और दामाद बनने वाले थे अम्मा का मुझ खुला का खुला रह गया नाम और गली जरा परिचित सा लगा तो मैंने कुरेद कर पूछ लिया था अम्मा मेरा ख्याल है हम बिटिया का विद्वत करन्यादान कर ही दे किसी दिन वा तुम्हारी भी पोती हो सकती थी ख़बरदार अम्मा दहारी उस को लक्षिनि प्लीज अम्मा अम्मा का पैंतरा देख कर मैं जबरदस्ति उन्हें टोग दिया क्योंकि जब फैंग गाली देने लगती हैं तो ऐसी गालियां देती हैं कि खान बजने लगते हैं खास कर सुश्मा के लिए तो उनके पास इन अनमोल बोलों का अक्षय कोश है राजेश हर बार साफ बच जाते हैं क्योंकि हत्या तो भहिया की हुई है मुझे भी किसी ने जिन्दा लाश बना दिया है या उन्हें नजर नहीं आता मेरी टोकने से अम्मा की धारा प्रवागालियों पर प्रेक तो लग गया पर उनका बुद्बुदाना अब भी जा रही था अम्मा मैंने कहा क्यों अपनी जबान गंदी करती हो अपनी करनी तो वे खुदी भोग रहे है बिटो यह तो होना था बबूल में कभी आम फले हैं ऐसी मा की कोख से सती सावित्री तो पैदा होने से रही इसलिए तो कहते हैं कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है सच मुझे तो आज बड़ी तसलि हो रही है कलेजे पर ठंड़क पड़ गई है मेरे जितना उसने मुझे रुलाया है भोले ना तुससे ज़ादा उसे कलपाएंगे मरते समय कोई पानी देने वाला भी पास में न होगा अम्मा बदिस्तोर शुरू हो गई थी घर की दिवारे उनकी बद्धुआउं से प्रतिध्वनित हो रही थी एक-एक शब्द कानों पर हथोड़ी की तरह पढ़ रहा था पर अब उन्हें चुप करानी के सामर्थ मुझ में नहीं थी पूरी शाम उनका बड़ बड़ाना जारी था रात खाना खाते समय भी खासे मूड में थी बार बार कह रही थी तुझे अच्छा नहीं लगेगा इसलिए रुप गई नहीं तो आज ठाकुर जी को हल्वा पूरी खिलाने का मन हो रहा था कितने दिनों बाद उन्होंने एक अच्छी खबर सनाई है जी खुश हो गया आज मेरी आत्मा को शांती मिली है सालो साल मैंने आखों में रात काटी है आज मैं चैन की नीन सूँगी मुझे लेकिन रात भर नीन नहीं आई पुर्षत में लेटे लेटे जब अपना ही मुआइना किया तो मैं चकित रह गए मेरी नीन खुशी ने उड़ा दी थी हाँ सच मुच में बहुत खुश थी शायद अम्मा से भी ज़्यादा खुशी थी मुझे अम्मा से इर्शा हो रही थी कितनी सुखी है वे बेख अटके मन की बात कह डालती है और मैं सब्वेता का मुखोटा उड़े बेवजे अपने में कुड रही हूँ अपना यह स्वान किसे दिखाना है मुझे किसे रिजाना है मैं खुल कर कहती क्यों नहीं कि आज मेरे कलेजे पर भी ठंड़क पड़ी है मेरी बद्धुआये भी रंग लाई है तुमने हम दोनों भाई बहनों की जिंदगी उजार दी थी आज तुम्हारे दोनों बच्चों के सिर पर भी काल नाच रहा है इश्वर ने बहुत सही न्याय किया है पर मजे की बात यह थी कि मेरा सारा रोज, आकरोज, राजेश के लिए था सुश्मा को तो मैंने कपका बरी कर दिया था नीन नहीं आ रही थे फिर भी दम साधे पड़ी रही करवट बदलते भी डर लग रहा था खमरे के दूसरे शोर पर अम्मा की चारपाई थी बहुत दिनों बाद चैन की नीन सोई थी सोचा, अपनी खटर-पटर से उनकी नीन क्यों खराब करूँ तीन बजे तक मैंने किसी तरह सब्र किया फिर उठना ही पड़ा मैंने बिल्कुल आहिस्ता बिस्तर छोड़ा दबे पाउ भीतर गई बैतरूम का दर्वाजा, पानी का मटका बहुत धीरे से खोला और बंद किया जरा भी आवाज ना होने थी आवाज की डर से ही बिजली का स्विश तक नहीं दबाया उसी तरह दबे पाउ लोटकर कमरे में आई देखा अम्मा की चारपाई खाली थी और शायद वा बड़ी देर से खाली रही होगी क्योंकि देर तक जागने के बावजूद मुझे उनके खासने खाखारने की आवाज सुनाई नहीं दी थी कहा चली गई अम्मा, पीतर तो नहीं थी मैंने बाहर जाका, बरामदे की जाली से लगी वे एक टक बाहर निहार रही थी अम्मा, मैंने आवाज दी, दे चौकी, उन्होंने फलट कर देखा उनकी आखे डबडबाई हुई थी, सामको लास से दमकता उनका चेहरा बुच्छा गया था क्या बात है अम्मा, नीन नहीं आ रही उत्तर में उन्होंने फिर शोन्य में नजरे गड़ा दी, डूपते सी आवाज में बोले सब किस्मत की बात है लली, एक भ़ बेटा है, जो घर की आनबान के लिए मनने मारने को उतारू हो गया है एक हमारे थे जो चुपचा पटरी पर लेट गए, यह भी न सोचा कि अम्मा का बुढ़ापा कैसे कटेगा मैं इस्तब्ध रह गई, अम्मा की पेट पर रखा, मेरा हाथ बर्फ हो गया तो क्या अम्मा सारी राद चाक कर इसी का मातम मना रही थी क्या मैं बिलकुल भूल कहीं कि उनके बुढ़ापे की गरिमा बनाए रखने के लिए मैंने अपना यौवन राख कर दिया है विफफफफ कर रो पड़ी थी, पर मैं जडवत खड़ी रह गई उन्हें सांतोना देने का जरा भी मन नहीं हुआ क्योंकि पता था कि इन आसूं में से एक भी मेरे लिए नहीं है मेरे लिए मेरे उजड़े अतीत के लिए, मेरे सूने भविश्य के लिए मेरे बिखरे सपनों के लिए अम्मा कब रोई थी, जो आज रोएंगी आज पक्का विश्वास हो गया अपने को कि जिनके लिए तिल तिल कर जी रही हूँ, मेरे मेरी मा नहीं है मैं तो भईया की मा है, अपने बेटे की मा